भौतिक गुण। काले गोमेद में आमतौर पर सफेद समानांतर पट्टियों के साथ काला आधार रंग होता है। हालांकि यह बिना किसी बैंड के ठोस काला भी हो सकता है। पॉलिश करने पर इसमें चिकनी, मोमी चमक होती है और इसे अक्सर काबोचोन, मोतियों या पहलू वाले रत्नों में काटा जाता है। संरचना। गोमेद सिलिका खनिजों, ज्यादातर क्वार्ट्ज और मोगानाइट के बारीक अंतर्वृद्धि से बना है। गोमेद में रंग लोहे और कार्बनिक पदार्थों की उपस्थिति से बनते हैं। ऐतिहासिक महत्व। गोमेद का उपयोग हजारों वर्षों से आभूषणों और सजावटी पत्थर के रूप में किया जाता रहा है। ग्रीक और रोमन जैसी प्राचीन सभ्यताओं ने गोमेद को कैमियो, इंटेग्लियो उत्कीर्णन और आभूषणों में उकेरा। इसका उपयोग वास्तुकला और सजावटी कलाओं में भी किया गया है। आध्यात्मिक गुण। आध्यात्मिक मान्यताओं में काला गोमेद सुरक्षा, आधार और आत्मविश्वास से जुड़ा है। ऐसा माना जाता है कि यह नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करता है और भावनात्मक स्थिरता को बढ़ावा देता है। कुछ लोग काले गोमेद का उपयोग इसके कथित उपचार गुणों और फोकस और निर्णय लेने की क्षमता को बढ़ाने के लिए करते हैं। आभूषण और फैशन। काला गोमेद अपनी आकर्षक उपस्थिति के कारण आभूषण निर्माण में लोकप्रिय है। इसका उपयोग आमतौर पर अंगूठियों, हार, कंगन और झुमके में किया जाता है। यह चांदी और सोने दोनों के साथ अच्छी तरह मेल खाता है और अक्सर कंट्रास्ट के लिए इसे अन्य रत्नों के साथ जोड़ा जाता है। देखभाल और रखरखाव। गोमेद अपेक्षाकृत टिकाऊ होता है, लेकिन इसमें खरोंच और छिलने का खतरा हो सकता है, इसलिए कठोर सामग्रियों के संपर्क से बचने के लिए इसे सावधानी से संग्रहित किया जाना चाहिए। काले गोमेद आभूषणों को हल्के साबुन और पानी से साफ करना और इसे कठोर रसायनों या अल्ट्रासोनिक क्लीनर के संपर्क में आने से बचाना सबसे अच्छा है। उपलब्धता। काला गोमेद ब्राजील, भारत, मेडागास्कर, मैक्सिको और संयुक्त राज्य अमेरिका सहित दुनिया भर के विभिन्न क्षेत्रों में पाया जाता है। हालांकि गोमेद के रूप में बेचे जाने वाले सभी काले पत्थर असली गोमेद नहीं होते हैं। कुछ को एगेट या अन्य सामग्री से रंगा जा सकता है। कीमत। काले गोमेद की कीमत आकार, गुणवत्ता और उत्पत्ति जैसे कारकों के आधार पर भिन्न हो सकती है। दिखाई देने वाली खामियों या अशुद्धियों के बिना बड़े, ठोस काले पत्थरों की कीमतें अधिक होती हैं। कुल मिलाकर काला गोमेद एक समृद्ध इतिहास और सांस्कृतिक और आध्यात्मिक संघों की एक श्रृंखला के साथ एक बहुमुखी और सुरुचिपूर्ण रत्न है। प्राचीन सभ्यताएं। काले गोमेद को प्राचीन सभ्यताओं द्वारा व्यावहारिक और सजावटी दोनों उद्देश्यों के लिए सम्मानित और उपयोग किया गया है।
प्राचीन मिस्रवासी, यूनानी और रोमन लोग गोमेद को उसकी सुंदरता के लिए महत्व देते थे और मानते थे कि इसमें सुरक्षात्मक गुण हैं। इसे अक्सर ताबीज, मुहरों और आभूषणों में उकेरा जाता था और वास्तुकला और मूर्तिकला में उपयोग किया जाता था। रोमन मान्यताएँ, रोमन लोग काले गोमेद को साहस और सुरक्षा से जोड़ते थे। योद्धा गोमेद से बने ताबीज पहनते थे जिन पर युद्ध के देवता मंगल अंकित थे। उनका मानना था कि इससे उन्हें शक्ति मिलेगी और युद्ध में जीत मिलेगी। मध्य युग मध्य युग के दौरान गोमेद को उसकी सुंदरता और कथित रहस्यमय गुणों के लिए बेशकीमती माना जाता रहा। ऐसा माना जाता था कि इसमें नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने और बुरी आत्माओं से बचाने की शक्ति होती है। गोमेद आभूषण राज परिवार और कुलीन वर्ग की शोभा बढ़ाते थे और इन्हें अक्सर धार्मिक कलाकृतियों में शामिल किया जाता था। इस्लामी संस्कृति इस्लामी संस्कृति में भी गोमेद का महत्व है। इसका उल्लेख विभिन्न इस्लामी ग्रंथों में किया गया है और इसका उपयोग मस्जिदों और अन्य धार्मिक संरचनाओं के निर्माण में किया गया था। इस्लामी मान्यताओं में काले गोमेद को सुरक्षा और आध्यात्मिक मार्गदर्शन प्रदान करने वाला माना जाता है। पुनर्जागरण युग पुनर्जागरण में यूरोप में गोमेद की लोकप्रियता में पुनरुत्थान देखा गया। इसे राजघराने और अभिजात वर्ग द्वारा अत्यधिक पसंद किया गया, जिन्होंने इसकी शानदार उपस्थिति और प्रतीकात्मक जुड़ाव की सराहना की। गोमेद का उपयोग आभूषणों, कैमियो और सजावटी वस्तुओं में किया जाता रहा। आधुनिक उपयोग आधुनिक समय में काला गोमेद आभूषण निर्माण और सजावटी कला में एक लोकप्रिय रत्न बना हुआ है। इसका उपयोग अक्सर अंगूठियों, हार, कंगन और कफलिंक में किया जाता है, जो इसके चिकने, परिष्कृत रूप के लिए सराहा जाता है। गोमेद का उपयोग वास्तुशिल्प और आंतरिक डिजाइन में भी किया जाता है, जो स्थानों में सुंदरता का स्पर्श जोड़ता है। अपने पूरे इतिहास में काले गोमेद को इसकी सुंदरता, स्थायित्व और प्रतीकात्मक महत्व के लिए संजोया गया है। यह विभिन्न संस्कृतियों में सुरक्षा, शक्ति और साहस से जुड़ा हुआ है और अपने कालातीत आकर्षण से लोगों को मोहित करता रहा है। black onyx का अगला भाग जल्द ही आ रहा है। लाइक और सब्सक्राइब करें। मेरी सामग्री को बेहतर बनाने के लिए मुझे प्रतिक्रिया दें। देखने के लिए धन्यवाद।